हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको NIT Calicut का कट ऑफ बताने वाला हूं कि NIT Calicut जो है इसके अंदर कितना कट ऑफ गया है 2021 के अंदर। इसी को दोस्तों आप अप्रोक्सीमेट कट ऑफ कंसिडर कर सकते हैं एडमिशन जो कि आप चाहते हैं 2022 के अंदर। ठीक है दोस्तों, ये जो डाटा है काफ़ी एक्यूरेट डाटा है क्योंकि ये जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है मेडिजी उसके द्वारा आरटीआई फाइल करने पर ये डाटा मिला है जो कि काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको राउंड फर्स्ट का जो मैक्सिमम और मिनिमम स्कोर है वो बताने वाला हूँ, जिससे कि आपको NIT Calicut के अंदर जो भी स्कोर चाहिए एडमिशन के लिए 2022 में वो एक अप्रोक्सीमेट आइडिया मिल जाए। ये जो डाटा है दोस्तों 2021 का है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप, सबसे पहले स्पेशलाइजेशन से structural engineering, traffic and transportation engineering, water engineering and environment या फिर जियोटेक इंजीनियरिंग। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों general, EWS, SC, ST और ओबीसी का मैक्सिमम और मिनिमम स्कोर आपको दिखाया गया है। जैसे कि अगर आप बात करें स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग आप चाहते हैं और अगर आपका स्कोर 697 से 623 के बीच में अगर है दोस्तों और आप जनरल कैटेगरी से, तो आप इस ब्रांच के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर 90% चांस है कि आपको ये ब्रांच अलॉट हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों ये जो है मैक्सिमम और मिनिमम स्कोर है राउंड फर्स्ट का, और आप जानते हैं सीसीएमटी के थ्रू बहुत सारे राउंड्स होते हैं, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको पर्टिकुलर ये ब्रांच अलॉट हो जाए या ये स्पेशलाइजेशन अलॉट हो जाए। ऐसे दोस्तों अगर आप ओबीसी कैटेगरी के तो आप देख सकते हैं कि जो मैक्सिमम स्कोर है यहाँ पर स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग के लिए वो 608 रिक्वायर्ड है, और अगर आपका मिनिमम स्कोर 597 के समथिंग भी अगर है तो आप इस ब्रांच के लिए भी ज़रूर चॉइस फिलिंग में प्रायोरिटी दीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको चांसेस है ये ब्रांच मिलने का। ठीक है, ऐसे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ट्रैफिक एंड ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग के अंदर जनरल कैटेगरी वाले का स्कोर अगर इसके बीच में है कहीं, that is 602 और 566 के बीच में है, तो आप इसको भी प्रायोरिटी दीजिए, क्योंकि यहाँ पर चांसेस है कि आपको ये भी मिल सकता है। ऐसे बाकी कैटेगरी वाले देख सकते हैं। ओबीसी के लिए यही दोस्तों जो रेंज है 558 से 540 के बीच में आ चुकी है। ठीक है, फर्दर अगर बात करें वाटर रिसोर्सेज इंजीनियरिंग की, तो दोस्तों जनरल कैटेगरी के लिए मैक्सिमम स्कोर जो गया था इसका 580 था और मिनिमम स्कोर जो था 577 था। ईडब्ल्यूएस के लिए भी आप देख सकते हैं, ऐसे ही ओबीसी के लिए दोस्तों ये स्कोर रहा है 513 टू 475 रहा है। ठीक है, मेरे ख्याल से यहाँ तक चीज़ क्लियर हो गई। इन्वायरमेंट और जियोटेक के आप लिए आप देख सकते हैं कि ये जो स्कोर रहा है 563 टू 531 रहा है जनरल कैटेगरी के लिए, और ओबीसी के लिए आप देख सकते हैं 527 और 502 रहा है। मतलब कि अगर आपका स्कोर कहीं इस जो मैंने यहाँ पर बताया है इसके आसपास है आपकी रिस्पेक्टिव कैटेगरी के अंदर दोस्तों, तो आप इन पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन के लिए ज़रूर अप्लाई कीजिए या प्रायोरिटी दीजिए इनको, क्योंकि चांसेस है यहाँ से आपको वो रिस्पेक्टिव स्पेशलाइजेशन मिलेगा, क्योंकि ये जो डाटा है फर्स्ट राउंड का है और ऐसे ही बहुत सारे राउंड्स सीसीएमटी के थ्रू आपको देखने को मिलेंगे। I hope ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसे ही अगर एन आई टीज़ और आई आई टीज़ के कट ऑफ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। Thank you.